पस्चिम बंगाल के आरजी कर मेडिकल कॉलेज में महिला ट्विनी डॉक्टर के साथ दुशकर्म के बाद से ही पुरा देश आक्रोष में हैं वहें इस मामले में कॉलकाता के छात्रों ने आज जाने की मंगलवार को फिर से एक बार जम कर विरोध किया है दरसल कॉलकाता के आरजी कर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में ट्विनी डॉक्टर के साथ रेप मर्जर के विरोध में पस्चिम बंगाल छात्र समाज नाम की संगठन ने नवन्ना अभियान का आहवाहन किया है जिसकी बाद सही मंगलवार को छात्र राज सवची वाले मार्श करते नजर आए हैं तो वहीं दूसरी तरफ छात्रों के कड़े विरोध प्रदर्शन को रोकने के लिए राज प्रिशाशन ने सुरक्षा के पुक्ता इंतिजाम किये हैं दरसल प्रदर्शन कारियों ने पुलिस द्वारा हावडा के संत्रा गाची में लगाए गए बैरिकेट्स को तोड़ दिया है मंगलवार को नावन वा आसपास के इलाके में पुलिस कर्मियों की बड़ी फोर्स तैनात की गई वहें सुरक्षा का जिम्मा AIG वा DIG रैंग के 21 पुलिस द्विसकारों को स्वापा गया इसके अलावा SP वा DSP रैंग के 13 पुलिस द्विस द्विकारी आतरेक्ट पुलिस अधिक्षक रैंग के 15 अधिकारियों को भी तैनात کیा गया इतना ही नई सुरक्षा को देखते हुए राज़ प्रिशाशन द्वारा भी कॉलकाता के हावडा ब्रिच को स्टील कर दिया गया किसी विवाहन को आने जाने की अनुमती नहीं है इसके साथ ही कॉलकाता के हैस्टिंग्स में फूट विलियम के पीछे के गेटो पर नागरिक स्वयमसेव को द्वारा ग्रीस लगाया जा रहा है ताकि प्रदर्शन कारियों को बैरिकेट्स पर चरने से रोका जा सके प्रदर्शन कारियों द्वारा किये गए विरोज से अब सियासत में भी काफी अफरत अफरी मची दिखाई दे रही है दरसल त्रिल्मूल कॉंग्रस नेता कुणाल गोश ने नावन अभियान के पीछे बड़ी साजिश होने का दावा किया है टीमसी नेता ने भाजपा पर आरोप लगाते हुए कहा कि इसके पीछे भाजपा है जो खून की राजनीती कर रही है तो वहीं दूसरी तरफ केंद्री राजमंत्री वा बंगाल भाजपा देक्ष सुकांद मजूमदार ने कहा कि ममता सरकार छात्रों के आंदोलन से डर गई है इसलिए उसे दबाने की कोशिश कर रही है छात्रों के आदोलन के दोलान अगर कोई बड़ी घटना होई तो राजस सरकार को इसकी जिम्मेदारी लेनी होगी इन सब के बीच बंगाल पुलिस को भी इस प्रदेशन को लेकर खूफिया जानकारी मिली है जिसके बारे में बंगाल पुलिस के आतरिक्त महाने देशक मनोच कुमार वर्मा ने कहा राज सची वाले वाला इलाका सरक्षित है किसी भी संगठन की ओर से वहाँ विरोज जताने के लिए कोई आवेदन भी नहीं किया गया है हमें खूफिया जानकारी मिली है कि कुछ बदमाश अभियान की आड में आशान्ती फेलाने की कोशिश कर रहे है यह भी खबर है कि बच्चों वा महिलाओं को आगे रख कर गड़बड़ी की जा सकती है उन्होंने आगे कहा कि मंगलवार को UGC NET की परिक्षा है उसमें भी बादा डालने की कोशिश हो सकती है हमारा यही प्रयास होगा कि आम लोगों की किसी तरह की परिशानी ना जिलनी पड़े तो ऐसी तमाम खबरों को देखने के लिए वा उनसे जुड़ने के लिए देखती रहे है लिली न्यूस ओफ इंडिया